क्या हुआ संतोष, बताओ हमें।
होली से बहुत डर लगता है maddam sir.
हमारे होते हुए होली से कैसा डर संतू जी? सॉरी।
आज से कुछ साल पहले होली के दिन अपने गांव में थी मैं। मोहल्ले के बाहर कुछ लड़कों ने घेर लिया था मुझे maddam sir. कहते रहे कि बुरा ना मानो होली है। बहुत रिक्वेस्ट की मैंने उनसे maddam sir, बहुत बोला कि मत लगाओ रंग, लेकिन नहीं सुना उन्होंने। जिस तरह से वो मेरे करीब आए, जबरदस्ती मुझे रंग लगाया और जैसे छुआ उन्होंने मुझे, जिन नजरों से उन्होंने मुझे देखा, तब से मुझे होली से चिढ़ होने लगी maddam sir. इसीलिए हर साल होली के दिन छुट्टी लेती हूँ मैं और घर पर बंद रहती हूँ।
ये भी कोई तरीका हुआ त्योहार मनाने का? मस्ती मजाक में लोगों की जान भी जा सकती है, पता नहीं कब समझेंगे ये सब कुछ।
इसी तरह के लोगों को सीधा करने के लिए हमने ये वर्दी पहनी है PushpaJi. संतोष शर्मा, तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो हम अच्छे से समझते हैं, लेकिन तुम्हें डर से नहीं, हिम्मत से काम लेना होगा।
सॉरी maddam sir, ये पॉसिबल नहीं है।
संतोष शर्मा, ये पॉसिबल है क्योंकि उस वक्त आप छोटी थी, लेकिन अब आप पुलिस हैं। आपको अपनी ताकत समझनी होगी, अपने डर को हराना होगा। आपको सभी लड़कियों के लिए उदाहरण बनना है और सपोर्ट के लिए हम साथ में karishma singh को भेजेंगे।
तुम जाओ, तुम जाओ, तुम जाओ। करिश्मा मैडम, मुझे बहुत डर लग रहा है, अगर कुछ भी गड़बड़ हुई ना तो मैं आपको इशारा कर दूंगी।
नहीं नहीं, हड़बड़ी नहीं करना है। कुछ गड़बड़ हुआ तो हमको बताना, हम आएंगे वहाँ।
हाँ ओके
ठोके? किसको ठोके?
okay okay madam okay.
चिल्ला काहे रही हो, ठीक है ना?
दीदी, आप आगे तो नहीं जा रही हैं?
हाँ, उसी तरफ जा रही हूँ। क्यों?
अरे मत जाइए मैडम जी, आगे बहुत बदमाश लड़के खड़े हैं।
देखिए, उन्होंने हमें ज़बरदस्ती पकड़ लिया और रंग लगा दिया।
मैडम आगे वो कुछ लड़के खड़े हैं।
का भड़के पड़े हैं?
वो भड़के नहीं, वो लड़के खड़े हैं मैडम, जिन्होंने इन तीनों लड़कियों को जबरदस्ती रंग लगाया, वो बदमाश आगे खड़े हैं।
हाँ हाँ, कहाँ है वो लड़के, बताओ हमको।
वो लड़के आगे खड़े हैं।
चलो चलो लेके चलो हमको।
आइए मैडम।
आइए मैडम जी।
कहाँ है लड़के?
मैडम जी आपके सामने ही तो हैं।
टोपा हो।
हसीना जी, कितनी बार हमने आपसे कहना चाहा, लेकिन हमेशा विफल रहे। लेकिन इस बार नहीं, इस बार जरूर कहेंगे। अगर आपकी मोहब्बत हमारे साथ है तो हमारे रास्ते के फूल भी कांटे बन जाएंगे। हसीना जी, हम आपके समक्ष दो प्रस्ताव रखते हैं। पहले में आपकी अम्मी की खुशी है और दूसरे में आपकी। आपको स्वयं यह निर्णय लेना है कि कौन सा प्रस्ताव सबके लिए उपयुक्त है। क्या कर रहे हैं? Haseena mallik है, कोई अपराधी थोड़ी है जो हमारे शब्द जाल में फंस जाएगी। जज्बात से बोलेंगे।
हसीना जी, जिस दिन से हमने आपको देखा है उस दिन से ये बहुत दिनों से आपसे कहने वाले थे।
सर, अब आप घुटनों पर क्यों हैं सर?
वो हमारे घुटने नीचे गिर गए थे तो
क्या?
अब मेरा मतलब है, हमारा मतलब है पुष्प नीचे गिर गए थे तो हम उन्हें उठा रहे थे, लेकिन आप इतनी शीघ्र यहाँ कैसे आ गई?
जय हिंद सर।
जय हिंद।
ट्रैफिक नहीं था ना सर, होली की छुट्टियां चल रही है तो ट्रैफिक बिल्कुल नहीं था, इसलिए हम इतनी जल्दी पहुंच गए। वैसे आपके केबिन में ये फूल क्या कर रहे हैं सर?
आज हमें भी बिल्कुल ट्रैफिक नहीं मिली, रास्ता पूरा खाली था, हमें रास्ते में ये पुष्प दिखाई दिए तो हमने खरीद लिए। आपको पसंद है तो आप रख लीजिए।
सर प्लीज इन्हें हमसे दूर करिए प्लीज।
क्यों हसीना जी, आपको ये पुष्प पसंद नहीं आए?
नहीं नहीं पसंद है, लेकिन हमें इन फूलों की एलर्जी है।
किंतु हसीना जी, आपको ये पुष्प पसंद थे।
आपसे किसने कह दिया?
वो फेस, हमारा मतलब है कि हमें लगा कि पुष्प देखकर आपके फेस पर स्माइल आएगी।
सॉरी सर, स्माइल तो नहीं आई, पर हमें इन फूलों से छींक बहुत आती है।
पर हसीना जी, हमें पता नहीं था। वैसे आप किस महत्वपूर्ण कार्य हेतु यहाँ आई हैं?
परसों महिला पुलिस थाने में हम होली खेलने वाले हैं, छोटा सा इवेंट करने वाले हैं। बाकी सब चाहते हैं कि आप भी आएं, इसलिए हम आपको इनवाइट करने आए हैं।
आप नहीं चाहती?
हाँ, हम भी चाहते हैं सर, अगर आप आएंगे तो हम सबको खुशी होगी।
हम अवश्य आएंगे। धन्यवाद।
हमें जाना चाहिए, वो एलर्जी बढ़ जाएगी। जय हिंद सर।
जय हिंद, जय हिंद।
महाशय, ये बहुत ही कठिन काम है। जब भी वो हमारे सामने आती हैं तो बात बिगड़ जाती है। लेकिन कोई बात नहीं, आज का दिन हमारा नहीं था, लेकिन परसों अवश्य हमारा दिन होगा और उस दिन हम कोई गड़बड़ होने नहीं देंगे।
ये रंग हटा के नहीं PushpaJi, बताइए हमको।
उतर जाएगा, उतर जाएगा।
आज तक अमीनाबाद में कोई पैदा नहीं हुआ है माई का लाल जो हमसे पंगा ले सके। और ये बदमाश, इन बदमाशों ने सबके सामने हमको रंग लगाया, हमारे साथ ऐसा मजाक किया। नहीं छोड़ेंगे, इनकी जिंदगी से हमने रंग नहीं उड़ा दिया ना PushpaJi, तो हमारा नाम भी karishma singh नहीं।
शांत हो जाइए, शांत हो जाइए आप।
karishma singh, ये क्या हुआ आपके साथ? किसने किया ये?
जिन लड़कों ने इन पर पानी के गुब्बारे फेंके थे, उन्हीं लड़कों ने इनके साथ जबरदस्ती की और बदतमीजी से रंग लगाया।
क्या?
बस खुद में कितनी हिम्मत है दिखाने के लिए ये सब कर दिया।
इनकी हिम्मत कुछ ज्यादा ही खुल गई है। karishma singh के साथ बदतमीजी की। संतोष शर्मा कहाँ है?
संतोष जी आप बाहर आइए, आपको कुछ नहीं होगा, डरने की कोई जरूरत नहीं है। आप थाने में हो, सेफ हो।
नहीं, जहाँ करिश्मा मैडम जैसी ऑफिसर सेफ नहीं है वहाँ कोई सेफ नहीं हो सकता।
संतोष जी वो चाबी दे दो।
maddam sir देखिए ना, वो लड़का लोगों के कारण संतू जी कितना डरी हुई है।
संतोष?
maddam sir, आपने कहा था हमें कुछ नहीं होगा वहाँ। ये देखिए उन्होंने क्या किया।
कि चूरन लोग अपने आप को बहुत होशियार समझते हैं ना, इन्होंने अभी तक हमारा भौकाल नहीं देखा। इनको घसीटते हुए हम थाना में लेकर नहीं आए ना तो हमारा नाम भी karishma singh नहीं। इनकी मैया।
karishma singh रुकिए,
नहीं maddam sir देखिए, हमको वैसे भी ढंग से सुनाई नहीं आ रहा है और हम ये सुनना भी नहीं चाहते हैं क्योंकि हमें पता है आप हमें रोकेंगे।
शांत हो जाइए। हम आपको रोक नहीं रहे, अब हम इन्हें सबक सिखाएंगे।
चीते चलो।
संतू,
आजा संतू,
हम सब हैं ना, आजा जल्दी करो।
ला बदनाम जहर दे मुझे।
क्या बदनाम?
भांग भांग पिया ये। हाँ
बदनाम चाय पिलाओ।
अम्मा पिलाओगे आज?
हाँ हाँ, ला रहे ला रहे ला रहे। अरे
भाई मैया की सासू मैया, हमारा कान बंद हो गया तो तुम्हारा आंख बंद हो गया क्या?
Thank you madam, thank you so much.
ये क्या टोपा आदमी है बे? तुम सॉरी बोलने की जगह हमको thank you बोल रहे हो।
PushpaJi, इनको सुनाई दे रहा है?
हाँ,
अरे देखिए मैडम, thank you बोलने की वजह समझते हो ना? हाँ, तो देखिए जब हम नहा रहे थे तो हमारे कान में जो पानी घुस गया था, और पानी घुसने के बाद जो है हमको सुनाई देना बंद हो गया। और जैसे मैडम आपने जो हमको थप्पड़ मारा ना, खुदा कसम हमको सब सुनाई आ रहा है।
क्या कहा इसने?
नहीं PushpaJi, इनकी दुकान वापस बंद।
आपको सच में सुनाई नहीं दे रहा है? कुछ सुनाई नहीं दे रहा है ना तुमको डायन?
हाँ नहीं, हमको समझाइए का बोल रहा है ये?
जब सुन पाती थी तुम चुड़ैल तब तो कुछ सुनी नहीं हमारी बात, अब जब सुन नहीं पा रही हो तो हमसे बात सुनिए तुमको। हाँ करमजली।
PushpaJi आराम से, दुकान कभी भी खुल सकती है।
हाँ।
नहीं समझी
नहीं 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 नहीं, हमें समझाइए, हमें समझाइए।
बिल्लू, समझा।
मैं कैसे समझाऊं? तो मुझे वापस भरतनाट्यम करना पड़ेगा।
बिल्ले।
ओके।
क्या बात कर रहे हो बिल्ले? कंटाप लगाया तो सुनाई दे रहा है।
हाँ हाँ
हाँ बदना लगाओ कंटाप।
PushpaJi, इनके दिमाग में पानी चला गया है।
बताओ।
अरे मैडम अच्छा हो गया, हमको याद आ गया, हमको चाय देने जाना है।
बिल्ले कंटाप लगाओ।
मैडम मेरा हाथ तो यहाँ तक ही पहुंच रहा है, तो थप्पड़ तो इसको पड़ेगा।
इकबाल कंटाप लगाओ, हमको जोर से कंटाप लगाओ।
मैडम हमारा हाथ भी देखिए यहाँ तक कहाँ तक नहीं जा रहा है, ये देखो यहाँ तक जाएगा।
मैं भाग। PushpaJi हमें कंटाप लगाइए, हमारा कान ठीक कीजिए।
हम नहीं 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 नहीं, इसमें हमें मत घसीटिएगा।
PushpaJi कम ऑन,
मौके पे चौका लगा दीजिए, भड़ास निकाल दीजिए सारी।
पक्का
पक्का पक्का।
हाँ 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 लगाइए लगाइए लगाइए।
आइए
हटो।
हाँ मैदान में।
हाँ लगाओ। क्या धूल साफ कर रही है हमारे चेहरे से? नहीं जोर से लगाइए, हमारा कान ठीक कीजिए PushpaJi.
नहीं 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 नहीं, हमसे नहीं होगा। हाँ
माँ ऐसे कैसे मारिए ना, जोर से मारिए। माँ क्या कर रही हो? सोचो सोचो, ये आपकी बहू नहीं डायन है, चुड़ैल है। ये आप ही बात करती थी ना, आपकी हर बात को काटती है ये। माँ याद करो, वो जला हुआ खाना, वो जला हुआ पराठा, वो जली हुई दाल, आपके लल्ले को छीन लिया है इस डायन ने, आपके लल्ले को जुर्म का गुलाम बना दिया है।
karishma singh, बहुत जोर से लगी क्या? नहीं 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 बिल्ले।
धन्यवाद PushpaJi.
मुबारक हो।
सुनाई।
इतिहास गवाह है, पहली दफा ऐसा हुआ है, सास ने बहू को कंटाप लगाया और बहू ने धन्यवाद किया। इस तरह ये कथा यहीं पे समाप्त होती है। धन्यवाद।
चीता नजर रखो, जितने भी मीडियम हाइट के 20-22 साल के लड़के दिखे ना, उन्हें पकड़कर सीधा जीप में बैठाओ।
ठीक है मैडम सर।
साहब ये होली मन रहा है पूरा।
क्या हो रहा है यहाँ पर? चलो बैठो जीप में, थाने ले जाना है, रूटीन इंक्वायरी है, फिर छोड़ देंगे। चलो।
चलो हो गया, चलो हो गया, हो गया, चलो।
क्या बाबू, बहुत अच्छा से होली मनाया जा रहा है ना? आइए आइए, थाना में भी सेम इंतजाम है, आइए। मुंह का ताक रहे हो, रूटीन इंक्वायरी है, चलो ना यार, आओ इधर आओ, चलो चलो चलो, हो गया।
अब जो हमने अभी पूछा है ना सबसे, उसका जवाब अभी के अभी चाहिए हमको, समझ गए तुम? यहीं अरेस्ट करेंगे, यहीं जेल में डाल देंगे।
मैडम जी इतना कानून तो हम लोग भी जानते हैं। होली खेलना कोई जुर्म है क्या?
होली खेलना कोई जुर्म नहीं है, लेकिन किसी की इजाजत के बिना उसे कलर लगाना जुर्म है, इसलिए ज्यादा होशियार मत बनो।
मैडम जी गाड़ी चलाएंगे तो एक्सीडेंट भी होगा, खाना बनाने जाएंगे तो हाथ भी जलेगा। अब होली के दिन बाहर जाएंगे तो थोड़ा बहुत रंग तो लग ही जाएगा ना। बड़े बड़े त्योहारों में ऐसे छोटे मोटे हादसे होते रहते हैं ना।
maddam sir ये हम कह रहे हैं ये इसी का ही कांड है, यही है इनका नेता, हम बता रहे हैं आपको।
पर मैडम जी आपके पास सबूत क्या है?
maddam sir,
जिसने हमें रंग लगाया था ना, उसने स्कल वाला पेंडेंट पहना था। आप प्लीज चेक कीजिए।
पेंडेंट दिखाओ।
दिखाओ, जल्दी दिखाओ।